आइए मैं आपको एक अपनी मोहब्बत की कविता सुनाता हूँ। ये कविता मैंने उस समय लिखी थी जब मैं मोहब्बत की शुरुआत में था। और मोहब्बत शुरू कहाँ से होती है? जनाब, ये नज़र से ही शुरू हो जाती है। और जिन लोगों ने मोहब्बत की है उन्हें पता है, ये देखना, ये एक तरह का चरित्र चित्रण है, ये एक तरह की वो व्याख्या है कि जब मोहब्बत हो जाए तो लोग खुद को कैसे भुला देते हैं। आप कहीं भी देखें, आपको बस एक चेहरा दिखता है। वो चेहरा क्या है, वो कैसे दिखता है, उसे मैं गद में न कह के पद में कह तब कहता हूँ कि देखूं जब मैं खुद को, देखूं तब मैं तुझको, देखूं जब मैं खुद को, देखूं तब मैं तुझको, हर जगह तू ही तू बस गया, देखूं कैसे मैं खुद को। देखूं जब मैं खुद को, देखूं तब मैं तुझको, हर जगह तू ही तू बस गया, देखूं कैसे मैं खुद को, खुरदुरा हूँ मैं तेरे लिए। ये उस तरह है कि उसने आपको चारा भी नहीं दिया, पर फिर भी आप तो उसे अपना सब कुछ मानते हो, तो फिर क्या भाव आते हैं। खुरदुरा हूँ मैं तेरे लिए, खुदा है तू मेरे लिए, तू है जब खुदा मेरा, तो मस्जिद में खुदा कहाँ पाऊँ। आप कहीं भी जाना, मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो, हर जगह जाना बंद कर देते हैं। आप कितने भी बड़े आस्तिक हो, आपको भगवान को फिर खोजने की ज़रूरत नहीं है। और अगर जाते भी हैं तो बस दो ही वजह से, या तो वो मंदिर जाती है इसलिए, या फिर उससे मांगना है कुछ तो बस यही मांगना है कि ये मिल जाए। तब कहता हूँ, खुरदुरा हूँ मैं तेरे लिए, खुदा है तू मेरे लिए, तू है जब खुदा मेरा, तो मस्जिद में खुदा कहाँ पाऊँ। और मोहब्बत जब रूह में बस जाए, जब आत्मा में बस जाए, जब ज़िंदगी में केवल मोहब्बत ही रह जाए, तब इंसान क्या सोचता है, तब क्या कहता है, क्या विचार आते हैं।